नमस्कार, चार का चक्रव्यूह में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, कौन किसके चक्रव्यूह में फंसा, इस शो में आपको विस्तार से बताएंगे। चक्रव्यूह में आज सबसे पहले बात हिंदुओं के चक्रकाल में फंसे Nupur Sharma पर टिप्पणी करने वाले सुप्रीम कोर्ट के जजों की, जिनके खिलाफ अब महाअभियोग चलाए जाने की मांग की जा रही है। फिर बात करेंगे NIA के चक्रव्यूह में फंसी PFI की, जिसके कनेक्शन अमरावती में उमेश कोल्हे की हत्या मामले में सामने आए हैं। चक्रव्यूह की तीसरी खबर में बात करेंगे फिल्म काली के चक्रकाल में फंसे उद्धव ठाकरे की, जिन्हें कुर्सी जाने के बाद फिर से हिंदुत्व की याद आ गई है और काली के विवादित पोस्टर को लेकर प्रियंका चतुर्वेदी ने कमान संभाल ली है। चौथी और आखिरी खबर में बात करेंगे Razorpay के चक्रव्यूह में फंसे जुबैर और उसका संस्थान Alt News की, जिसने विदेशी फंडिंग का सारा ठीकरा Razorpay पर फोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन अब दोनों की जालसाजी का खुलासा हो गया है। चलिए शुरुआत करते हैं चक्रव्यूह की और सबसे पहले बात Nupur Sharma पर बेहुदी टिप्पणी करने वाले सुप्रीम कोर्ट के जजों की, जिनके खिलाफ पहले तो 15 सेवानिवृत्त जजों, 77 रिटायर्ड नौकरशाहों और 25 पूर्व सैन्य अधिकारियों ने सीजेआई को खुला पत्र लिखकर सुप्रीम कोर्ट के जजों Justice Surya Kant और जस्टिस जेबी पारदीवाला की टिप्पणी को लक्ष्मण रेखा का उल्लंघन बताया और इस पर कार्रवाई की मांग की। और अब देश भर के हिंदुओं ने सुप्रीम कोर्ट के जजों के खिलाफ महाअभियोग चलाने की मांग शुरू कर दी है। इस सिलसिले में हिंदू IT cell के विकास पांडे ने एक याचिका बनाई है, जिस पर Nupur Sharma का समर्थन करने वालों के हस्ताक्षर लिए जा रहे हैं और फिर इस याचिका को सांसदों को दिए जाने की योजना तैयार की गई है। जजों के खिलाफ महाअभियोग के लिए याचिका www.change.org platform पर चलाई जा रही है और इस पर हजारों की संख्या में लोगों ने हस्ताक्षर भी किए हैं। वहीं इस याचिका में नुपुर पर की गई टिप्पणी, सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी की निंदा भी की गई है। इसी को लेकर देश के हालातों पर चिंता व्यक्त करते हुए बताया गया है कि कैसे जान का खतरा होने के कारण विभिन्न राज्यों में हो रही शिकायतों को एक जगह क्लब करने के लिए जब Nupur Sharma देश के सर्वोच्च न्यायालय का रुख करने गई, लेकिन जब ही उनकी सुनवाई की बारी आई तो न्यायाधीशों ने मामला सुने बिना ही उन्हें देश में हिंसा भड़काने और उदयपुर में हुई कन्हैया लाल की हत्या का अकेला जिम्मेदार ठहरा दिया। यही वजह रही कि तालिबान तक ने अब कट्टरपंथियों का समर्थन करते हुए भारत के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया है, क्योंकि ऐसे मामले सिर्फ इस्लामी कट्टरपंथी और तालिबान जैसी भारत विरोधी ताकतों को शह देती है और हिंदुओं को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के जरिए बुरा दिखाया जाता है। लेकिन अब महाअभियोग एक ऐसा तरीका है जिसका पालन करके फैसला लिया जाता है।
सुप्रीम कोर्ट या हाईकोर्ट के न्यायाधीशों पर महाअभियोग चलाने का जिक्र संविधान के अनुच्छेद 124(4 में है। इसमें कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के किसी जस्टिस पर कदाचार और अक्षमता के लिए महाअभियोग का प्रस्ताव लाया जा सकता है। अनुच्छेद 124(4 में जजों को उनके पद से हटाए जाने का भी प्रावधान है। इस याचिका को जिस तरह से लोगों का समर्थन मिल रहा है, उससे साफ दिखाई दे रहा है कि सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी के बाद लोग जजों से कितने नाराज हैं। इस याचिका को मिल रहा समर्थन दिखा रहा है कि कैसे लोगों में सुप्रीम कोर्ट के जजों को लेकर नाराजगी, और साफ ये भी कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के जजों ने इस तरह एक महिला की याचिका पर टिप्पणी कर न्यायपालिका का मजाक बनाया है, जिससे अब इन जजों की मुसीबतें और भी बढ़ गई हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजों के खिलाफ महाअभियोग चलाए जाने की तैयारी शुरू कर ली गई है, तो वहीं अमरावती में उमेश कोल्हे की हत्या में PFI का कनेक्शन भी सामने आया है। मामले की जांच NIA के हाथों में है। ऐसे में उमेश के सभी सातों हत्यारों से जब पूछताछ की गई तो पता चला कि इसके लिंक PFI से जुड़ रहे हैं। उमेश कोल्हे हत्याकांड में गिरफ्तार सातों हत्यारों को जिला कोर्ट ने 8 जुलाई तक ट्रांजिट रिमांड में जेल भेज दिया है। हालांकि पुलिस पहले से इस मामले में PFI के एंगल की जांच कर रही थी और अब इसके लिंक भी निकलकर सामने आ गए हैं। अब मामले में आगे की जांच की जाएगी, लेकिन अहम बात यह है कि अब एक बार फिर से देश की शांति भंग करने के मामले में PFI का कनेक्शन सामने आ गया है। दिल्ली में 2020 में भड़के दंगे हों, कर्नाटक में हिजाब पर मचा बवाल हो, करौली में हिंदू नववर्ष के वक्त हुई सांप्रदायिक हिंसा हो, या फिर पैगंबर पर नुपुर की टिप्पणी के 8 दिन बाद कानपुर में हुए दंगे हों, सभी में बार बार PFI का कनेक्शन सामने आता रहा है। लेकिन सवाल है कि बार बार PFI का ही लिंक इस तरह के मामलों में सामने क्यों आता है? बात एकदम साफ है, खुद को मुसलमानों का हितैषी बताने वाले इस संगठन को विदेश से फंडिंग होती है। वो फंडिंग भारत में दंगे भड़काने, माहौल खराब करने के लिए की जाती है। इसीलिए बार बार इस तरह की घटनाओं में इस संगठन का नाम सामने आता है। ये भारत की छवि बिगाड़ने के लिए देश भर में फैले अपने नेटवर्क के लोगों को संदेश देता है कि किन मुद्दों को उठाया जाए, और ऐसा प्रतीत करता है जैसे इसे मुसलमानों की बहुत चिंता है। फिर इस संगठन से जुड़े लोग भारत के मुसलमानों को बरगलाने का काम शुरू कर देते हैं, जिससे देश में दंगे भड़के और ऐसा दिखाया जाए कि भारत के मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है, ताकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की आलोचना हो। इस संगठन पर बैन लगाए जाने के लिए सरकार को जल्द से जल्द एक्शन लिए जाने की जरूरत है, क्योंकि धीरे-धीरे ये पूरे देश में अपने पैर पसार कर अपने खतरनाक मंसूबों को अंजाम देने की तैयारी कर रहा है।
एक तरफ फिर से देश का माहौल बिगाड़ने में PFI का लिंक सामने आया तो दूसरी तरफ कुर्सी हाथ से जाते ही उद्धव ठाकरे को हिंदुत्व की याद आ गई है। इस बार कमान शिवसेना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने संभाली है। डॉक्यूमेंट्री फिल्म काली के विवादित पोस्टर के बाहर आने के बाद अब उद्धव की शिवसेना की ओर से भी इसकी आलोचना की जा रही है। फिल्म निर्मात्री लीना मणिमेकलई ने खुद इस डॉक्यूमेंट्री फिल्म का विवादित और हिंदुओं की भावनाओं को आहत करने वाला पोस्टर जारी किया है, जिसमें मां काली के चार भुजाओं के प्रतिरूप में एक महिला को दिखाया गया है। माथे पर तिलक लगा हुआ है और हाथों में त्रिशूल और बाकी अस्त्र है। वहीं एक हाथ में सिगरेट है जो मुंह से लगी हुई है और दूसरे हाथ में एलजीबीटी का झंडा दिखाई दे रहा है। अब इस पर विरोध जताते हुए शिवसेना सांसद ने कहा कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हिंदू देवी देवताओं के लिए रिजर्व नहीं हो सकती। अब उद्धव की शिवसेना के बोल हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाने के लिए नहीं है, जबकि बाकी सभी की धार्मिक संवेदनाओं का ख्याल रखा जाए। अब यहां दिखाई दे रहा है कि उद्धव ठाकरे का डबल स्टैंडर्ड क्या है। जिस लाउडस्पीकर, जिस वक्त लाउडस्पीकर पर अजान के मुद्दे और हनुमान चालीसा के मुद्दे पर हिंदुओं ने उद्धव ठाकरे से स्टैंड लेने की उम्मीद लगाई हुई थी, उस वक्त तो उन्होंने कांग्रेस और एनसीपी के डर से अपना मुंह बंद कर लिया था। इस बात का खुलासा खुद शिवसेना से बागी हुए और महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने भी किया है। लेकिन अब जब उद्धव ठाकरे की पूरी साख खत्म हो गई है, उनका पूरा राजनीतिक करियर डूब गया है, तो उन्हें फिर से हिंदुत्व की याद आ गई है। और फिल्म काली के पोस्टर पर मचे बवाल के बीच प्रियंका चतुर्वेदी की आलोचना के जरिए फिर से राजनीति में एंट्री का रास्ता निकाला जा रहा है। मां काली का जिस तरह अपमान किया गया वो सरासर गलत है, लेकिन उद्धव ठाकरे जैसे नेताओं ने इसे भी अपनी राजनीति का मुद्दा बना लिया है। जिस वक्त हिंदुओं के साथ खड़े रहने का सही मौका ठाकरे की शिवसेना के पास था, तब इन्हें सांप सूंघ गया था। उस वक्त वोट बैंक की राजनीति के लिए कोई एक्शन नहीं लिया गया, लेकिन आज जब उसी वोट बैंक को साधने के लिए इनके पास कोई कारण नहीं बचा, तो अब इन्हें मां काली का अपमान याद आ गया है। यही दिखाता है उद्धव ठाकरे का डबल स्टैंडर्ड। यहां उद्धव ठाकरे को राजनीति में फिर से अपनी साख जमाए जाने के लिए मां काली की याद आ गई है, तो वहीं दूसरी तरफ जुबैर और Alt News की सारी पोल पट्टी अब खुल गई है। विदेशी फंडिंग के मामले में जुबैर ने सजा से बचने के लिए पहले सारा ठीकरा अपने संस्थान Alt News पर फोड़ा। उसके बाद Alt News ने विदेशी फंडिंग के सभी आरोपों को झूठा बताते हुए साफ कर दिया कि वो विदेश के किसी बैंक से पैसा ले ही नहीं सकता है, बल्कि इस संस्था को केवल भारतीय बैंकों से ही फंडिंग हो सकती है। ऐसे जुबैर की पोल Alt News ने खोल दी और खुद को clean chit देने की कोशिश की थी।
दरअसल फैक्ट चेक वेबसाइट ने इसमें पूरे मामले में उल्टा payment gateway firm Razorpay को दोषी ठहराते हुए आरोप लगाया कि उसने मनमाने ढंग से काम किया। साथ ही ये भी दावा किया कि उसके दानदाताओं संबंधी डेटा को उसकी जानकारी के बिना ही payment gateway Razorpay ने पुलिस के साथ साझा किया था। पुलिस के अनुरोध के बाद Razorpay ने अपने मंच पर Alt News के खाते को निष्क्रिय कर दिया था और बाद में इसे फिर से चालू कर दिया गया। इसके बाद Alt News ने यह दावा करते हुए खुद को clean chit दे दी कि अगर Razorpay ने Alt News को नियमों का उल्लंघन करते हुए पाया होता तो वो फिर से उनके खाते को एक्टिवेट नहीं करते। उनका दावा था कि Razorpay ने अपने खाते को फिर से सक्रिय किया है, ये इस बात का सबूत था कि वो मंच के किसी भी नियम का उल्लंघन नहीं कर रहे थे। ऐसे में जब Alt News फंसने लगा तो Razorpay पर दोष मंडते हुए कहने लगा कि Razorpay जैसे ऑनलाइन पेमेंट प्लेटफॉर्म ने कानून प्रवर्तन एजेंसियों के साथ डेटा बिना बताए साझा किया, जबकि Razorpay के नियमों और शर्तों के अनुसार वो यूजर्स के डेटा को सरकार और नियामक एजेंसियों के साथ साझा कर सकता है। लेकिन इसे Alt News ने कानूनी रूप से जांच, सुरक्षा और साइबर सुरक्षा के तहत गोपनीय अधिनियम के अंतर्गत आने वाला मामला बता दिया। बार बार Alt News इस बात को दोहराता रहा कि वो Razorpay के जरिए विदेश से फंडिंग नहीं ले सकता, ताकि विदेशी फंडिंग के मामले में इन प्रोपेगेंडा पोर्टल पर कीचड़ ना उछले। लेकिन इस वेबसाइट के पास पैसे इकट्ठा करने के लिए Razorpay ही एकमात्र प्लेटफॉर्म नहीं है जिसका वो इस्तेमाल कर सकते हैं। फरवरी 2020 में दिल्ली के हिंदू विरोधी दंगों से ठीक 10 दिन पहले सीएए के विरोध में जमकर हिंसक प्रदर्शन किए गए। इस दौरान पत्रकार सागरिका ने इंस्टा मोजो प्लेटफॉर्म के जरिए Alt News को भुगतान किया था। इंस्टा मोजो विभिन्न गेटवे जैसे वीजा, गूगल पे, यूपीआई, रुपे और अन्य के माध्यम से पेमेंट स्वीकार करता है। वहीं खुद पर आरोप लगने के बाद Razorpay ने एक बयान जारी किया है। उनका कहना है कि सीआरपीसी की धारा इक्यानवे के तहत Razorpay नियमों का पालन करते हुए कानूनी जांच में अपना सहयोग कर सकता है और डेटा को पुलिस के साथ साझा भी कर सकता है। सीआरपीसी की धारा इक्यानवे के तहत कोई भी थाना प्रभारी उनसे जांच के लिए डाटा मांग सकता है। इसके अलावा Razorpay ने इस बात का भी खुलासा किया है कि कंपनी ने Alt News से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं मिला। इसीलिए डेटा साझा करने और 4 जुलाई को बेहद कम समय के लिए खाते को निष्क्रिय करने से पहले उन्हें सूचित नहीं किया जा सकता था। ऐसे में इन सभी बातों के सामने आने के बाद अब जुबैर के साथ साथ Alt News भी फंसता दिखाई दे रहा है। चक्रव्यूह में मेरे साथ आज इतना ही। कल फिर कौन किसके चक्रव्यूह में फंसेगा नए मुद्दों के साथ पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV.